अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिशाद। कैसे हो आप लोग? उम्मीद है आप सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे। आज की इस वीडियो में आप लोगों के लिए एक बहुत ही बड़ा गुड न्यूज़ है। जैसे कि आप लोग जानते ही हो, आज से कुछ दिन पहले Xiaomi के तरफ से Redmi Note 11 device के लिए MIUI 13 base and Android 12 का सेकेंड स्टेबल वर्जन का अपडेट रोल आउट किया गया था, सिर्फ और सिर्फ ग्लोबल वर्जन में। तो ऐसे में आप लोगों के लिए आज गुड न्यूज़ ये है कि फाइनली Xiaomi के तरफ से ग्लोबल वर्जन के बाद अब इंडियन वर्जन में भी MIUI 13 base एक नया अपडेट रोल आउट किया जा चुका है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके पास Redmi Note 11 device है तो आपके डिवाइस के लिए, जैसे कि मैंने इससे पहले ही बता दिया था कि Xiaomi के तरफ से MIUI 13.0.2.0 version में एक नया अपडेट देखने को मिलेगा। तो ऑलरेडी ये अपडेट रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है इंडियन वर्जन डिवाइस के लिए। आप लोगों को पता होगा कि इससे पहले जब ग्लोबल वर्जन में अपडेट को रोल आउट किया गया था उसका वर्जन था 13.0.5.0 एंड उसी टाइम मैंने आप लोगों को बताया था कि इस डिवाइस के लिए 13.0.1.0 का अपडेट पहले आया था, तो अब 13.0.2.0 का अपडेट देखने को मिलेगा। बिल्कुल वैसा ही हो गया है, जैसे कि इस टाइम पे आप लोग देख सकते हो एक नया अपडेट इस डिवाइस के लिए रोल आउट किया जा चुका है। तो मैं आपको कम्युनिटी पे जाकर भी दिखा देता हूँ। जैसे कि मैं अगर इस टाइम पे कम्युनिटी पे जाऊँ, Redmi Note 11 के सेक्शन में आप देख सकते हो बहुत सारे लोगों को ऑलरेडी ये अपडेट मिलना स्टार्ट हो गया है अपने Redmi Note 11 device में। इसके अलावा जिसके पास global variant Redmi Note 11 device है उनको तो बहुत पहले ही ये अपडेट देखने को मिला था। तो बेसिकली ये जो अपडेट है ये आ, अगर आपके पास पहले से android 12 नहीं आया हुआ था, मतलब कि 13.0.1.0 का अपडेट नहीं था, तो आपके डिवाइस के लिए 2.8 GB से लेकर 2.9 GB के आसपास अपडेट देखने को मिलेगा। लेकिन अगर आपके डिवाइस में पहले से ही MIUI 13.0.1.0 का, तो पहले से अगर 13.0.1.0 का अपडेट आपके डिवाइस में था तो फिर आपको ये जो अपडेट है ये 600 से लेकर 700 MB के आसपास देखने को मिल जाएगा। अब अगर बात करें इसके चेंजेस के बारे में, जैसे कि आप लोग जानते ही हो मेरे पास Redmi Note 11 के जो ग्लोबल वेरिएंट डिवाइस है वो है, और मैंने ऑलरेडी 13.0.5.0 यानी कि अब इंडिया में जो आने वाला है 13.0.2.0 में, मतलब कि आ चुका है, उसमें हूँ। तो इसमें आपको एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच एक तो अपडेट होता हुआ देखने को मिल जाएगा। एंड दूसरी बात यह है कि गूगल के जितने भी एप्लीकेशन है, जैसे कि खास करके आपके जो डायलर एप्लीकेशन है और मैसेजिंग एप्लीकेशन है, उसका जो आइकॉन वगैरह है वो चेंज हो गया है। इसका मतलब ये है कि गूगल के ये दो एप्लीकेशन का जो नया अपडेटेड वर्जन है वो इस अपडेट के साथ साथ आपको देखने को मिल जाता है। जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो वर्जन अपडेट हो चुका है। और अगर बात करें और किसी चेंजेस के बारे में, और ज़्यादा कोई मेजर चेंजेस मुझे अभी तक देखने को नहीं मिला है। हालांकि इस डिवाइस में आपको इसके अपडेट आने के बाद और भी काफ़ी सारे अपडेट शायद फ्यूचर में आएगा, तब आपको नया नया फीचर्स वगैरह देखने को मिल जाएगा। खैर जो भी हो, इस टाइम पे अगर आपके पास redmi note 11 device है और आपको ये अपडेट देखने को मिल गया है तो ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हो।